कार्थ माधन समयमा मल नल्याएं किसानलाई रुवाईर है के वेला शेलूंग इंटर्प्राइज़ लाइक रिशी सामगरी कंपनी लिमिटेडले रासायनिक मल आयात का अरूदूई ठीक का पनी दिये को पाई को छक कर्मचारी सिंद को मिलं तुमा इंतर राष्ट्रिय बजा विशलेशन गरेर शेलूंग का संचालक शार्दा प्रसाद अधिकारी ले थप ठेक का हत्याय का हुन शेलूंग ले गत आर्थिक वर्ष शुन्य साथ छे सतहतर को ठेक का मा सहभागी भई लियाउन उपने पचीस हजार तान युरिया समयमा नल्याइप्ची आयतबार प्र शेलूंग ले जेट दोसरो हपता बात लियाउन उपने युरिया नल्याइका कारण देश पर किसान आंदुलित भहर हे कावेला असार तेसरो रह अंतिम साता क्रिशी सामगरी ले थप दूई ठेक का को संचालक गरे को थियो क्रिशी सामगरी ले 28 माग शुन्य साथ छेहमा 25,000 तन युरिया मल खरिद का लागी टेंडर गरे को थियो कर्मचारी को मिलम्तोमा शेलूनला इम्यूंतम रकम कबोल गर्म लगाई दुवै ठेक का दिलाये को स्रोट को दावी छाथ दुवै ठेक का को संचोता क्रमशा 18,000 रहासा रंतिम साता भहे को थियो क्रिशी सामगरी ले टेंडर गरे को मितिबाट छिटोमा छे महिना रो औसतमा आठ नौ महिना भित्र मल भित्रयाउने गरे को छाप सुस्त प्रक्रिया का कारण नया आर्थिक वर्ष सुरू हुनु भदा पांच महिना अधिवाटै क्रिशी सामगरी ले मल खरित को टेंडर सूचना प्रकाशित गरने गरे को छा 28 मागर को टेंडर प्रक्रियामर शेलून सहित छे कंपनी सह भागी थिये शेलून ले 311.50 डला प्रतिटन कबोल गरे को थियो बंगलादेश को देश टे डिन करपरेसन धाकाले 315.46 डला प्रतिटन कबोल गरे को थियो शेलून ले कर्मचारी सिंद मिलम तो करेर न्यून रकम कबोल नगरे को भै यो ठेक का बंगलादेशी कंपनी ले पाउने स्रोत को भनाई छा यदी स्वच प्रतिसपर्था भै को भै बंगलादेशी कंपनी चनोट हुथियो रोसले चालू आवको ठेक का नुसा रहीले मल दिन सुरूपनी करिसके को हुथियो स्रोतले भनियो तार रामरो कंपनी चाडेर बदनाम छेकेदार चनोट गर्दा आहिले सरकाले सापट मा मल ल्याउं प्रयतन गर्नुप्रे को छा स्वच प्रतिसपर्था भै को भै आहिले बंगलादेश बात सापटी मा मल खोजनुपने अवस्था आउने थियो यो ठेक का क्यतिवला दियायको थियो जतिवला मल अभावको विरोध मा विभिन जिल्ला का किसान धर्नामा उत्र रहे का थिये अतिंते प्रतिकुल समयमा शेलुन संग अठारह सारमा युरिया आयात को संझोता गरियो तितिवला देश पर युरिया को हाहकार भी किसान विभिन जिल्लामा धर्ना दीर हे का थिये, शैलूंली समयमा मल नल्याय का कारण ने तिस्तो अवस्था सिर्जना भई को थियो, स्रोट भांच यस्तो असक्षम कंपनीलाई पुनह मल ल्यावने ठेक का दिनू कर्मचारी को नियत्मा आशंका गरने प्रशस्ताधार भेटंचन 25,000 तन युरिया आयात गरने तेसरो ठेक का पनी शैलूंली नियूंतम रकम 321.99 डल प्रतितन कबोल करेर पायको हो, पाँच असारमा टेंडर खोलडा रा असार अंतिम साता संजोता हूंदा शैलूंले पहिलो ठेका को मल नल्यायको विश्यमा ख्रिशी सामगरीले स्पष्टी करन सोधिर हेको थियोगतार शैलूंले कुन देश को कुन कमपनिवाट मल ल्यायूंने भने जानकारी समित देर हेको थियन, धोका दिने प्रस्ट संकेत पाईस कदा पनी ख्रिशी सामगरीले शैलूंलाई ने चनोट गरेर संजोता गयो, पहिले कैमल समयमा ल्यायूंन नसके को कमपनिलाई स्पष्टीकरण सोधनेक्रम चलिरहे का वेला दोसरो रतेसरो खिप को ठेक का दिनू उचित थियन, स्रोट भंच तार, शैलूं का संचालक शार्दा प्रसाद अधिकारीले ख्रिशी सामगरी का कर्मचारी सिंध को मिलम तो माकम रकम कबोल गरी ठेक का हत्याए लगातार शैलूं लाई ठेक का दिने नियत का साथ सूचना प्रकाशत हुन थालिपची रासायनिक मल आपूर्तिका लागी टेंडर भरने साथ आठवटा कमपनी पनी निराश भै थे सेले तेसरो पटक 25,000 तन यूरिया का लागी भै को टेंडर मा शैलूंग प्रजोशी बिज हाउस प्राली मातर सहभागी भै का थिये दूइंध ये बाट शैलूं लाई छानिये को थियो शैलूं ले पाए का तीन थेक का करिब तीन अब रुपईयां का थिये समयमा मल नल्यायक ची सरकाले पहिलो ठेक का रद गरिसके को च्छा उप्त ठेक का मा 25,000 तन यूरिया ल्याउन शैलूं ले 320,25 डला प्रतिटन कबोल गरे को थियो प्रतिडलर एक साय बीस रुपईयां उसत गर्नागर्दा पनी इसका लागी सरकाले 96,7 लाग भुपतानी गर्नुपने हुच तर समयमा मल नल्यायक का कारण आयत बार सरकाले ठेक का रद गरिसके को च्छ थिस्ते 30,000 टन यूरिया ल्याउं दोस्रुपटक पाय को ठेक कामा एक अब 12 करोड रुपईयां भुपतानी गर्नुपने देखिच यो ठेक कामा शैलूं ले 311.50 डला प्रतिटन मा कबोल गरे को थियोग थिस्ते 25,000 टन यूरिया ल्याद गर्ने 30 ठेक का का लागी लागी शैलूं लाई 96,69 रुपईयां भुपतानी गर्नुपने देखिच यो ठेक कामा उसले 321.99 डला प्रतिटन कबोल गरे को थियोग शैलूं बोहक चालू आवका लागी इंडियन पोटास लिमिटेड ले 20,000 टन डीएपी रह 10,000 टन पोटास को ठेक का पाई को च्छ थिस्ते मुक्तिनाथ ले 25,000 टन यूरिया रह 20,000 टन डीएपी को ठेक का पाई को च्छ पांच प्रतिशत टोलरेंस मा कमिसन को खेल प्रिशी सामगरी कमपनी लिमिटेड ले मल खरित का लागी आहवान गर्ने टेंडर मा 5 प्रतिशत टोलरेंस राखने गरे को च्छ पानी जहाज मा ल्याओ दा भिजर नश्थ हुने वा ड्राइपोर्ट मा लोड अनलोड गर्दा नोकसानी हुन सिकने भंदे टेंडर गरिये को परिमान मा 5 प्रतिशत मल थपखट हुन सिकने सुविधा दिये को च्छ तर यसलाय कमिसन बुझनेर बुझाओने अस्त्र का रूप मा प्रयोग गर्ने गरिये को च्छ स्रोट का अनुसार 5 प्रतिशत परिमान थपखट हुने भने राखिये को सुविधाय वार्शिक 5 माइनस 6 करोड रुपईया को मल कम वा बढ़ी आउने गरे को च्छ तैंडर मा कबोल गरे को तुलनामा एंतर राश्ट्रिया बजार मा मूलिय घचयो भने 5 प्रतिशत बढ़ी मल याउने गरिये को च्छ स्रोट भंच टेंडर मा कबोल गरे को मूल्य को तुलनामा एंतर राष्ट्रिया बजार मा मूल्य बयोभने 5 प्रतिशत हुन आउने परिमान कम लियाउने गरिये को 6 खासमा 5 प्रतिशत को टोलरेंस निके धीरे हो युसलाइ घटावन उपच उदाहरं का लागी सेलुनली ठेक का पाय को 30,000 तन को 5 प्रतिशत भनाले 15 साय टन मलहुच सेलुनली प्रतिटन 311.50 डिलका दरले युरिया लियाउने भने को 6 जिस नुसार 15 साय तन को मूल्य 5 करोड 60 लाख रुपईयां प्रतिडल औसत 120 रुपईयां हुन आउच तर इंतर राष्ट्रि बजार मा मूल्य घचयो भने 15 साय टन बढ़ी याउन पाउच र कम मूल्य मा ल्याय को मल बढ़ी मूल्य मा बिक्री गरेर अतिरिक तमदानी गर्च स्रोट का अनुसार प्रतिटन आसत मा डेढ देखी दूई डल रिसम मा ठेकेदार ले नाफा आउने गरी काम गर्चन 15 साय टन बढ़ी याउदा ठेकेदार ले दूई लाख सतर हजार रुपईयां आतिरिक्त कमाउच थिस्ते घटे को भाव मा किनेर बढ़ी मूल्य मा बेचा थप मुनाफा का मांचन अरकातिर यस्तो मल खरेद गर ने क्रिशी सामगरी कमपनी लाई पनी फाइदा हुच किन्भिने क्रिशी सामगरी ले युरिया मा प्रतितन एक हजार दूई सया अक्ठाइस रुपईयां रर डिएपी मा दूई हजार एक सया बहत्तर रुपईयां पचास पैसा कमिसन पाउच उदाह करण का लागी 30,000 तनको मूलिय घटे को वेला ठेके दाले 5 प्रतिशत 15 100 तन बढ़ी लाउने योजना सुनाई क्रिशी सामगरी ले सहजय स्वीकृति दिच किन्भिने 15 100 तन बढ़ी लाउदा क्रिशी सामगरी ले पनी 18,42 गर रुपयां बढ़ी कमिसन पाउच यस्तो कमिसन बात प्राप्त रकम क्रिशी सामिगरी ले प्रशासनिक खर्चमा देखाई में परी धंगले उप्योग गर्ण पाउच ठेट का प्राप्त भैस्किपची मल लियाओने वेलाई यहां कबोल गरेको रिकम को तुलनामा एंतर राष्ट्रिय बजार्मा मूलिय बयोभने 5 प्रतिशत कम लियाइंच यस्री कम आयको परिमान को मल थेकेदार ले एंतर राष्ट्रिय बजार्मा बढ़ेको खावनुसार अन्यत्राय कते बिख्री गरिदिचन यस्री बिख्री गरेर पायको अतिरिक्त मुनाफा क्रिशी सामगरी का कर्मचारिसम मलाई बांटफांट हुने गरेको छक कते पैठीकेदार लेता अंतर राष्ट्रिय बजार्मा भाव बढ़ेपची खेक का अनुसार को मलने ल्याउन देनन यहां को जमानत रकम माया मारिदिचन रोट पादक देशबाट के नेर बढ़ेको भावमा अन्यत्रने बिख्री गरिदिचन स्रोट भंच प्रिशी सामगरी को टेंडर्मा धेरे पटेक ठेकेदार कमपनी ले कबोल गरे को मुल्य बदा इंतर राष्ट्रिया बजार भाव बढ़ेको भंदे जमानत रकम माया मारे मल नल्याउने गरे का उदाहरं छन प्रिशी सामगरी संगे मल ल्याउने साल टेंडिनले भने दूई प्ररतिशत मात्र टोलरेंस सुविधादिये को 6. सरकारी अनुदानमा मल ल्याउने दूई कंपनी को टोलरेंस फरक भैपची कृशी तथा पशुपक्षी विकास मंत्राले ले के ही समयगी साल टेंडिनलाई पनी पांच प्रतिशत टोलरेंस राख्वन सुझाब दिये को थियो थियो तर बढ़ी हुने भंदे साल टेंड दिनले अस्वीकार गरे को थियो नया पत्र का देनिक मा अचित अधिकारी ले लेखे का छंद प्रकाशित फदोव पच्चीस दो हजार सतहतर